क्राइम ब्रांच की इंटर स्टेट सेल की टीम ने इंटर स्टेट किडिनी ट्रांस्प्लांट रैकेट का परदाफाश किया है इस मामले में किंग पिंग सहित 15 आरोपियों को ग्रफतार किया गया है इनके पास से 34 फेक स्टांप, 17 मोबाइल, 2 लैप्टॉप, 2 सिम, लगजरी गाड़ी और 1.5 लाख रुपए के अलावा फरजी डोकुमेंट और पेशन्ट की फाइल इत्यादी बरामत की गई है ये गैंग दिली, NCR, पंजाब, हर्याणा, मद्यप्रदेश और गुजरात, इत्यादी राजों में भी एक्टिव था गई ये उसमें उनको रेलेटिव दिखाकर कमीटी से उनको अप्रूव कराते थे तो इसमें ये फुल मिला के 35-40 लाख रुपे लेता था एक पेशन्ट से जिसमें की सारी कॉस्स इंप्लूडिड होती थी गिरफतार किये गए आरोपियों में किंग पिंग संदीप आरे नोडा का रहने बाला है ये पबलिक हेल्थ में एम्बिय की पढ़ाई कर चुका है ये 35-40 लाख रुपे लेता था और सब कुछ खर्च करने के बाद 7-8 लाख एक किडिनी ट्रांस्परांट पर बेचता था वहीं ये भी पता चला कि क्रेडिट कार्ड चीटिंग के मावले में भी ये शामिल रह चुका है दिल्ली से कमल कुमार कंसल पंजाब केसरी टीबी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए